पेट की गैस और कब्ज, जिसको भी ये समस्या है दोस्तों, जिनको कब्ज की समस्या होती है, लंबे समय से वो हो रही है आपको, तो पेट में सड़न हो जाती है। जब भी आपने देखा होगा गैस बनती है पेट में तो बहुत अजीब सड़ती है। उसके कारण क्या होता है, जो आप खाना खाते हैं ना, वो आपके पेट में पचता नहीं, सड़ने लग जाता है, जिसके कारण अनेकों बीमारियां होती है शरीर में। दोस्तों आपने सुना होगा कब्ज जो है बीमारियों की जड़ होती है। जितनी पेट में कब्ज रहेगी बीमारी बढ़ती चली जाती है। तो आज जो नुस्खा आपको बता रही हूँ ना, ये इस तरह का नुस्खा है। जिनको भी पेट में गैस ज़्यादा बनती है, हमेशा कब्ज बनी रहती है, उनको ये नुस्खा आजमाना चाहिए। पाँच मिनट में ही आप देखेंगे आपको भयंकर से भयंकर अगर पेट में गैस बनी है उसमें फ़ायदा मिलेगा। और अगर किसी को लंबे समय से कब्ज की समस्या है, उसके कारण गैस की समस्या बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, तो उसमें भी फ़ायदा देगा। ये आपको जड़ से ठीक करेगा। इस तरह का नुस्खा है। ना तो इस नुस्खे के लिए आपको बहुत सारा टाइम चाहिए और ना ही आपको इसके लिए ढेर सारे पैसों की ज़रूरत है। अगर आपने एक बार में दस रुपये में ये नुस्खा तैयार कर लिया ना, तो आप इसे पंद्रह दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही आसान रहेगा, मेहनत भी नहीं करनी है ज़्यादा। एक बार इसे बनाकर आप दिन में दो बार इस्तेमाल करेंगे तो आपको गैस की समस्या से जड़ से छुटकारा मिलेगा और पुरानी से पुरानी जो कब्ज होती है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या सामग्री चाहिए, यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये हमारे पास जायफल दोस्तों, बड़े ही काम का फल होता है जायफल, बहुत सारी समस्याओं को ठीक करता है जायफल। ये आपके पेट में बनने वाली गैस, कब्ज और अनिद्रा जैसी समस्याओं से आपको छुटकारा दिलाता है, शरीर के दर्द से छुटकारा दिलाता है। तो आज हम कब्ज और गैस के लिए ये नुस्खा तैयार कर रहे हैं। जायफल के साथ में आपको एक नींबू लगेगा, एक नींबू मीडियम साइज़ का, यानी कि कम से कम तीन चम्मच नींबू का रस आपको एक बार में लेना होगा और नुस्खा जो है आपका दो बार के लिए तैयार हो जाएगा। एक नींबू के साथ में इसे बना लेना, थोड़ा बहुत नींबू का रस ऊपर नीचे हो जाता है तो कोई बात नहीं है, चल जाएगा। सबसे पहले आपको जो नींबू लेंगे ना, उसको काट के रस निकाल लेना है उसका, एक कटोरी में अलग से रस निकालना। उसके बाद में जो आप जायफल लेकर आए हैं दुकान से, इसको थोड़ी सी देर आप पानी में छोड़ देना डालकर दोस्तों, जिससे इसके ऊपर की धूल मिट्टी कचरा साफ हो जाएगा। अच्छे से मसल कर धो लेना दो तीन पानी के साथ में। एक बार धो लेंगे, फिर बार बार आपको धोने की ज़रूरत नहीं है इसको। एक बार शुरुआत में जब इस्तेमाल करेंगे तभी धोना है। और फिर आपको रोज़ाना क्या करना है, ऐसी कोई पट्टी ले लेनी है खुरदरी सी, जिस पे इसे आसानी से घिस सके आप। दरदरा सा पत्थर लेना, कोई साफ करके रख लेना उसे ब्रश के साथ में, और फिर उस पर इस्तेमाल करना इसको रोज़ाना। इस तरीके से आपको ये नींबू के रस के साथ में जायफल घिसना है। तीन चम्मच नींबू का रस लिया है ना, उसमें जितना ये जायफल घिसा जाएगा आपको ये कम से कम जो है ये समझिए कि दो चुटकी जायफल का पाउडर होता है ना, इतना आपको ये घिस लेना है अंदाजे से, क्योंकि जायफल जो होता है ना दोस्तों, इसको आपको बहुत अधिक मात्रा में नहीं लेना है, सीमित मात्रा में लेना है। ये आपकी शरीर में आपको इतना रिलैक्स दिलाएगा, गैस कब्ज के साथ साथ शरीर के दर्द भी दूर करता है और साथ साथ जिनको अनिद्रा की समस्या होती है, गैस के कारण बहुत हमें समस्या होती है, ढंग से सो भी नहीं पाते हैं, तो आपको एकदम बढ़िया नींद भी आएगी। तो आप जो है ना इस तरीके से तीन चम्मच रस लिया था हमें नींबू का, और साथ में इसको दो चुटकी के जितना आपको जायफल इसके अंदर घिस लेना है। स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा। आप इसे इस नींबू के रस में, पानी में, दूध में, जिसमें भी घिसते हैं स्मूथ पेस्ट बनता है। लेकिन यहाँ पे इस नुस्खे में आपको नींबू का इस्तेमाल करना है। पेस्ट बना लेना इसका, और फिर उस पेस्ट को आपको दो बार लेना है दिन में, एक बार सुबह में, एक बार शाम में। सुबह में कब लेंगे आप? जैसे आप सुबह खाना खा लेते हैं दस ग्यारह बजे के आसपास, या फिर आप नाश्ता करते हैं, तो नाश्ते में इसको नहीं लेना है आप। आप जब दोपहर में खाना खाते हैं ना एक डेढ़ बजे उस समय, या फिर सुबह एक ही बार आप खाना खाते हैं, नाश्ता वगैरह नहीं करते हैं, तो उसके पहले, खाने के पहले आपको लेना है दोस्तों। ऐसे ही शाम को आपको जस्ट पहले लेना है, एक मिनट पहले, और साथ के साथ आपको खाना खा लेना है। इसी तरीके से आपको ये नुस्खा कम से कम महीने भर आजमाना है। इसके साथ साथ एक नुस्खा आपको और बता रही हूँ, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको सौंफ लाकर रखनी है। जो सौंफ हम खाना खाने के बाद में चबाकर खाते हैं ना, आपने होटल वगैरह में देखा होगा हरी बारीक सौंफ आती है, वो लाकर रख लेनी। ये खाने में क्या होती है, इसमें ज़्यादा जो है ना वो जो बड़ी सौंफ में होते हैं ना, फाइबर ज़्यादा होता है उसके अंदर, आपको रेसे रेसे से दिखते हैं, इसमें ज़्यादा नहीं होते हैं, आसानी से खा सकते हो आप इसे। तो इसको मुखवास के जैसे यूज़ किया जाता है। ये सौंफ आपको लाकर रख लेनी है, एक बार में आप सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम लाकर रख लें, ये बहुत बढ़िया होती है। जिनको भी गैस कब्ज की समस्या होती है ना दोस्तों, उनके लिए। इससे क्या होता है, आपके पेट में कब्ज नहीं रहती है, और जो आपकी पेट में सड़न हो जाती है, खाना पचता नहीं है, ढंग से पचता है, और नॉर्मल तरीके से जैसे गैस पास होती है ना, उसमें सड़न नहीं आती है बिल्कुल भी, आपके पेट को बिल्कुल हल्का रखेगा ये। आप इसको आजमा कर देखना, सिर्फ महीने भर एक बार मेरे कहने से जिनको भी समस्या है ये नुस्खे आजमाना। सौंफ को आपको किस तरीके से आजमाना, सबसे पहले तो इसे घर में लाना आप और इसको साफ करके रखना। इसके अंदर कंकड़ पत्थर वगैरह भी आ जाते हैं, हम बाजार से लाते हैं तो, तो इसको बीनना है आपको अच्छे से। उसके बाद में अगर आप मीठे के शौकीन हैं तो इसमें जो सीटा मिश्री आती है ना, खड़ी मिश्री आती है, वो थोड़ी सी तोड़कर बारीक टुकड़ों में डालना। आपने देखा होगा हम होटल वगैरह में जाते हैं तो हमें चौकोर से दाने मिलते हैं मिश्री के, वो नहीं लेने, वो शक्कर के जैसे ही होते हैं, पेट के लिए सही नहीं होते, वो शक्कर जैसे ही होते हैं दोस्तों। लेकिन जो मिश्री होती है ना, सीटा मिश्री, धागे वाली मिश्री, वो लाकर थोड़ी सी डालना। जैसे आपने सौ ग्राम सौंफ ली है ना, तो उसमें दस ग्राम की जितनी, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मीठा खाना भी हमेशा अच्छा नहीं होता है। और अगर आप इसे फीका ही खा सकते हो तो आप इसे बिना मीठे खाइए। अगर आपको मीठा लगे तो बिल्कुल थोड़ा सा डालना, एकदम नेचुरल जैसा मिठास आए इसके अंदर इस तरीके से। बहुत ज़्यादा मीठा सही नहीं होता है, चाहे आप मिश्री लगा ले चाहे आप शक्कर लगा ले, सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए आपको। वैसे आप चाय वगैरह भी पीते होंगे मीठी, थोड़ी बहुत मिठाई वगैरह भी खाने में आ जाती होंगी दिन में, तो ऐसा नहीं है कि आपको इसमें मीठा डालना ज़रूरी है। बिना मीठे के अगर आप खा सकते हो तो इसे बिना मीठे के एक चम्मच सुबह खाने के बाद में, 20 मिनट बाद में, तुरंत नहीं, और एक चम्मच शाम के खाने के बाद में आप ज़रूर खाइए दोस्तों। और जिनको ये समस्या है ना, उनको खाने के पहले 300 ग्राम कम से कम सैलेड खाना चाहिए, कच्ची सब्जियां खानी चाहिए, क्योंकि कच्ची सब्जियां खाते हैं, जूस पीते हैं फलों का, तो आपको जल्दी फ़ायदा मिलता है, फल खाते हैं। तो इस तरीके से ध्यान रखना। उसके बाद में आप खाना खाना, सबसे पहले सैलेड खाना खाने के और फिर ऊपर से खाना खाना। खाने में जो रोटियां वगैरह खाते हैं, चावल खाते हैं, वो कम कर दे क्वांटिटी और सलाद की बढ़ा दे। दिन भर में पानी आप थोड़ा सा अच्छे से पिएं दोस्तों, इंटेक अच्छा करना है पानी का। और फ्रूट वगैरह भी आप दिन में ले सकते हो, जूस वगैरह भी ले सकते हो, आपके लिए अच्छा होता है। खासकर जिनको कब्ज और गैस की समस्या होती है उनको जो है ना सुबह की वॉक या शाम को खाने के बाद में 20-25 मिनट ज़रूर टहलना चाहिए दोस्तों, जल्दी फ़ायदा मिलता है। आप क्या है दिन भर बैठे बैठे काम करते हैं तो थोड़ा बहुत आपके शरीर के लिए ये एक्सरसाइज या योग या वॉक ज़रूर होती है। ये था हमारा आज का नुस्खा दोस्तों। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।